हेलो फ्रेंद्स स्वागत है आप सभी लोगों का हाईवे क्लासेस पर आज हम आपको बताएंगे कि रेलवे गुरूपडी का क्या फैसला आया है एड़ीपी सीके लिगार्डिंग क्या हुआ है और बीस कुना का मेटर था पेपर एक होना था रेलवे जो गुरूपडी का उस तब हमारा उसमें नाम आ जाए ठीक है वो क्या क्या तरीका है वो हम आपको पताते हैं सबसे पहले बताते हैं कि जो रेलवे गुरूपडी के रिकॉर्डिंग आ रहा था कि पेपर दो होंगे यानि कि एक CBT1 होगा और CBT2 होगा उसमें जो फैसला आया है उसका ये है कि रे चेंजे आये थे आब वो चेंजे पूराने जैसे हो गया जैसे कि बच्चों ने मांग की थी बिल्कुल हो वैसा ही कर दिया गया है जो बच्चों की मांग थी बिल्कुल वैसे है कि रेलेवे गुरूपडी का एक angled हो हा 91 रोने का था के मेर्या मेरा मेरा wenn इतने का बनाया तो आप किसी भी time का AWS वो भी माननी होगा ठीक है फिर NTPC के according है कि इसमें revise result आएगा इसमें 20 गुना बच्चा लिया जाएगा ठीक है यानि कि इसमें NTPC में ये था कि एक ही बच्चा कई लेवल पर qualify हो गया था जिससे बाकि जो दूसरे बच्चे थे उन्हें मौकार नहीं मि थे वो 20 गुना बच्चे उसमें result में ले लिये जाएंगे ठीक है और यहां पर जो paper है group D की जो date आगई है वो भी आपकी July 2022 से होने लगेगी July 2022 में आप इसका जो है paper देने को मिलेगा group D का और जल्द में ही इसका अप्रेल तक इसका जो है result आ जाएगा उसमें आप participate करेंग और CB2 की तयारी करहीर हैं होंगे ठीक है अब बात कर लेते हैं थोड़ा हमारी strength कैसी होने चीए अब हम क्या क्या पढ़ें थोड़ा इस पर बात कर लेते हैं यानि कि जो आपकी मांगे थी वो मानी गई है यानि कि जो भी आपने मांगे मांगनी थी वो सारी की सारी मानी कैसे लिए देखो सबसे पहले हम रेल वे it का बता है आण एं अ ओ व्भी वाले बच्चे अलांकि यह आपको देना सब और है चाहें जो टी पीसी में पास हो गया था उसकोभी प्र डिए देना ही है वह देगा ही क्योंकि अब उनकी जॉइनिंग नहीं हुए, हाँ जॉइनिंग हो जाता है, तो कुछ बच्चे जॉइनिंग होके नहीं देते हैं, लेकिन अभी तो देना है, सबसे पहले आप ध्यान देओ, railway group D का paper कितना होगा, paper तो एक ही paper होगा, ठीक है, तो इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, साइन्स, फिर आप देखेंगे, यहाँ पर GS और current affair का थोड़ा सा portion है, तो अब आपको क्या क्या करना है, देखो, सबसे पहले, जो railway group D का है, आप जानते हैं, रिजनिंग कितने के आ रही है, रिजनिंग आ रही है 30 की, ठीक है, रिजनिंग 30 की है, साइन्स कितने की है, साइ 30, 35 और 30, 80 और 200, हाँ, पूरा 100 है, टोटल 100 होना चाहिए, अब इसमें आप कितना score करें कि आप सेफ रहेंगे, ठीक है, मैं आपको इतना बतारा हूँ, कितना score करें, यहाँ पर इसकी cut-off क्या रहने वाली है, तो देखो, अगर आप इसकी cut-off की बारे में बात करोगे, कि य strength बताई थी, कि group D में, मतलब sorry, जो NTPC में, आप सिर्फ 60 number लाओ, तो आपका हो जाएगा, यह लाओ, तो अब वो कोई नहीं हो पाया, ठीक है, वो ऐसा नहीं हो पाया, तो ऐसा ही आप देख रहे होंगे, रेल बे, जो अहलांकि यह बचे सब 17 हो चुके हैं, वो किसी की बा ठीक है, तो लेकिन ध्यान देजिए, जैसे group D में, अभी आपने देखा होगा, वीडियो कोई कहता नहीं है, आप 50 ले आओ, आप 60 ले आओ, आपका 20 number मिलेंगे, आप इस तरीके के जहांसे में नहीं रहना है, आपको पूरी मेहनत से इमानदारी से त्यारी करनी है, इस बा का जो डिफरेंस है, वो कम से कम रहे है, ठीक है, इसलिए आप ध्यान दे, आपको टोटल जो 100 है, तो आपको लगबग लगबग, लगबग लगबग, आप 80 से 85 पर पहुँचिए, देखिए, 80 से 85 कोईशन आपके सही होने चाहिए, यानि कि इतने कोईशन क्या हो, इतने को कोईशन के बीच में सही होना चाहिए, यानि कि आपके इतने कोईशन आने चाहिए, क्योंकि अगर आप 3 साल से, मतलब ये 4 साल है, 3 एर से अगर आप तयारी कर रहे हो, तो अभी भी आप 80 पचासी नहीं पहुच पाए हो, फिर गड़बड है, क्योंकि आपको 80 पचासी हला ठीक है, क्योंकि इतने दिन से पेपर पड़ा हुआ है, होता क्या है, मेरिट कटाफ जाने का चांसे सिसले कम हो जाता है, क्योंकि पेपर होता है, तो सारे लोग नहीं होते हैं, इसमें सारे लोग पड़े हैं, सब का किसी का ज्यादा तरवी जो है जो है जो है जो है जो है लेकिन पहले जो बीच में थे उनकी तो ज्वाइनिंग हो गई फाइदेवाली बात यह है कि इसमें अभी कोई जैसे नया आप कंडिडेट एंटर नहीं किया है तो पहले के ही पड़े हुए कोरोना वाइरस पहले से ही पड़ा हुआ है तो बहुत से बच्चे ज्वाइनिंग पड़े हैं तो अब पता नहीं है कौन कितना पड़ा है कौन कितना खींच के नंबर लाए तो इसलिए आप ध्यान रखें 80-85 आप ले रहे होंगे और सभी लोग मॉक टेस्ट जरूर लगाए तो मॉक टेस्ट में ही है अब आप देखो 80-85 कैसे खींच सकते हो तो आपको मै कुछ प्रपेर करके नहीं मैं ऐसा ही बता रहा हूँ आपको द्यान दे आठ और तीन 11 का एक हांसिल कितने लग जाएंगे एक दो दो चार और दो च्छे और एक दो दो चार दो छे और एक साथ और एक हासिल आठ अब देखिए आप 81 पहुंच गए मलब आपको इतना करना ही है वही मैंने आपको 85 के बीच में बताया अब 23, 28, 20, 10 यह है हमने इसमें आपको 20 में 18 नहीं करे 15 नहीं करे साइंस के हमने आपको कोशन जो है 25 की जगा 20 नहीं करें बलब वह इसकोर लिया है जो कर सकते हैं आप लोग और हमारी कोशिंग वगरा में और भी बच्चे कई कोशिंग में और आप लोग खोज वीडियो देख रहा होंगे वो करते होंगे ऐसा ठीक है वो लोग सेवर हो जाएंगे ठीक है तो आप इस तरीके से से स्टेंद है उसमें आपको 120 कोश्चन करना पड़ेगा सायद इसमें 50 है इसमें 35 35 है ऐसा आप देख लेना और तो आगर आप इसमें मैनत करेंगे तो यह इसमें काम आ जाएगा NTPC का अगर आपका रिजल्ट नहीं आए तो सबसे जादा फोकस गुरूप D में करें और सबसे जादा मैत रिजलिंग साइन्स पर करें और करें और करेंड अफैर जीएस मिला के थोड़ा वहुत पड़ते रहें ठीक है इससे क्या होगा कि आपका जो रिजल्ट है वो जरूर त्यार हो जाएगा ठीक है तो आपको यह लेक्षर कैसा ल जाएगा उनके लिए हम आपको एक वीडियो देंगे जिसमें आपको यह सारी डाउट जो है किलियर हो जाएगे ओके थैंक्यू मिलते हैं नेक सेक्टर में बाकि आप हमारे जो स्री जा रही है जैसे टोटल मैथ का एक ही वीडियो में खतम हो जा रहा है जैसे परसेंटेज मैंने एक ही वीडियो में खतम कर दिया प्रॉफेड लास एक ही वीडियो में खतम कर दिया और हिंदी भी कम्प्लीट चल रहा है जिससे कि आपको ज्यादा टाइम नहीं लेकर सारे टाइप क्लिर करा देते हैं वहाँ पर ओके तो वहाँ पर जरूर पढ़ें ओके कर दो